नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel Punyadarshan में स्वागत है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं अहोई अष्टमी के बारे में। कार्तिक कृष्ण पक्ष में तिथि त्योहारों की भरमार रहती है, जिसमें करवा चौथ और अहोई अष्टमी जैसे महिलाओं के द्वारा किए जाने वाले विशेष दो पर्व हैं, जिनको मनाते हुए महिलाएँ जहाँ शास्त्रीय एवं लोक रीतिपूर्वक व्रत उपवास करती हैं, वहीं सांस्कृतिक कार्यक्रमों द्वारा इन्हें उत्सव का रूप प्रदान करती हैं। अहोई को अहोई अष्टमी क्यों कहते हैं? कार्तिक कृष्ण पक्ष की अष्टमी अहोई अथवा आठे कहलाती है। इस महीने यह व्रत सोमवार 21 अक्टूबर को रखा जाएगा। वस्तुतः यह व्रत दीपावली से ठीक एक सप्ताह पूर्व आता है। कहा जाता है इस व्रत को संतान वाली स्त्रियाँ करती हैं। दूसरे शब्दों में यह कहा जा सकता है कि अहोई अष्टमी का व्रत छोटे बच्चों के कल्याण के लिए किया जाता है, जिसमें अहोई देवी के चित्र के साथ सेई और सेई के बच्चों के चित्र भी बनाकर पूजे जाते हैं। कैसे करें अष्टमी का व्रत? जिन महिलाओं को यह व्रत करना होता है वह दिन भर उपवास रखती हैं। सायंकाल भक्ति भावना के साथ दीवार पर अहोई की पुतली रंग भरकर बनाती हैं। उसी पुतली के पास सेई व सेई के बच्चे भी बनाती हैं। आजकल बाजार से अहोई के बने रंगीन चित्र कागज़ भी मिलते हैं, उनको लाकर भी पूजा की जा सकती है। संध्या के समय सूर्यास्त होने के बाद जब तारे निकलने लगते हैं तो अहोई माता की पूजा प्रारंभ होती है। पूजन से पहले जमीन को स्वच्छ करके पूजा का चौक पूर कर एक लोटे में जल भरकर उसे कलश की भांति चौकी के एक कोने पर रखें और भक्ति भाव से पूजा करें। बाल बच्चों के कल्याण की कामना करें। साथ ही अहोई अष्टमी के व्रत की कथा को श्रद्धा भाव से सुनें। क्या करना चाहिए पूजन में? इसमें एक खास बात यह भी है कि पूजा के लिए माताएं चांदी की एक अहोई भी बनाती हैं, जिसे बोलचाल की भाषा में स्याऊ भी कहते हैं, और उसमें चांदी के दो मोती डालकर विशेष पूजन किया जाता है। जिस प्रकार गले में पहनने के हार में पेंडल लगा होता है, उसी प्रकार चांदी की अहोई डलवानी चाहिए और डोरे में चांदी के दाने पिरोने चाहिए। फिर अहोई की रोली चावल, दूध व भात से पूजा करें।
अहोई अष्टमी पूजन विधि। जल से भरे लोटे पर सतिया बना लें। एक कटोरी में हलवा तथा रुपये का बायना निकाल कर रख दें और सात दाने गेहूं के लेकर अहोई माता की कथा सुनने के बाद अहोई की माला गले में पहन लें। जो बायना निकाल कर रखा है उसे सास की चरण छूकर उन्हें दे दें। इसके बाद चंद्रमा को जल चढ़ाकर भोजन कर व्रत खोलें। तो दोस्तों, आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक एवं ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना न भूलें। और अभी तक अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।